मैं हूँ गौरव और मैं हूँ सरीता माल लीजिये आपको एक फिसल पट्टी बनानी है जो सबसे कम समय में आपको उपर से नीचे ले आए तो आपको उस फिसल पट्टी की शेप क्या रखनी चाहिए लगता तो यही है कि इन दोनू पॉइंट्स को अगर सीधी रेखा से जोड़ देंगे तो आप सबसे कम समय में नीचे आजाएंगे, राइट? रॉंग! असल में सबसे फास्ट जो शेप होती है शॉर्टेस्ट नहीं, फास्टेस्ट जो शेप होती है वो यह है और इसका नाम है साइकलोइड कर्फ और साइकलोइड को समझने के लिए हम सर्कल के पास चलते हैं सर्कल दादा, कैसे हैं? लेट्स रोल! सर्कल को एक स्ट्रेट लाइन में चलाने पे उसके बाउंडरी पे कोई पॉइंट जो शेप ट्रेस करता है उसी को हम साइकलोइड बोलते हैं और इसको आप खुद भी बना सकते हैं एक सर्कल लेके अगर उसके बाउंडरी पे छेद करके उसमें पैंजिल डाल दें और फिर उस सर्कल को गुमाएं तो यह जो कर्व आपको मिल रहा है यह साइकलोइड कर्व ही होगा हमने लेजर कट करके एक खिलोना भी बनाया है जिसका नाम है Marble Racer और इस पर हम कंचो के रेस करा सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन सा कंचा सबसे पहले नीचे आया चलिए देखते हैं मैंने यहाँ पर चार कंचे रख ली हैं चारू पातफे और देखते हैं कि कौन सा कंचा सबसे पहले नीचे आता है वन टू थ्री गो अब चलिए इसको स्लो मोशन में देख लेते हैं जैसा कि आपने देखा कि इस साइक्लोइड पात में सबसे पहले कंचा नीचे आया इस स्ट्रेट लाइन को, इस सर्कुलर पात को और यह जो एक ओर पात हमने बनाया है जिसकी इस्टिपनस काफी जादा है, इन तीनों को पचाड के यह साइक्लोइड पात जीत गया और अब यह चर्चा कर लेते हैं कि यह जो साइक्लोइड पात है सबसे fast क्यों है मुझे यहां से यहां सबसे fast आना है इस उचाई से इस उचाई तक सबसे जल्दी मुझे नीचे उतरना है तो मुझे दो चीज़े ध्यान में रखने चाहिए एक तो यह कि जो path में लूँ वो छोटा हो उसकी लंबाई कम होगी तो मैं जल्दी से नीचे पहुँच पाऊँगा तो वो straight line में सबसे जोटा path है लेकिन दूसरी चीज़ जो ध्यान रखनी चाहिए वो यह कि जो मेरा कंचा है यह speed से नीचे आए तो यह जितना steep यह slope होगा कर्व होगा उतना मेरी कंचे की speed जादा होगी और इन दोनों का balance हमें cycloid path में मिलता है इसलिए कंचा उपर से नीचे तक सबसे जल्दी पहुँच जाता है और हमारा जो यह marble racer का track था यह असल में inverted cycloid है यानि इसी shape को लेकर और उसको उलट दें तो हमें यह वाला curve मिल जाएगा तो straight line path सबसे छोटा है लेकिन सबसे तेज नहीं है इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं मान लीजिए हमें गोडे पे point A से point B पर जाना है rate पर गोड़ा देरे देरे चलता है और road पर तेजी से दोड़ता है तो हमें B पर सबसे जल्दी पहुँचने के लिए कौन सा route लेना चाहिए straight line में जाएंगे तो हमें rate में जादा time travel करना पड़ेगा जो कि slow है तो ऐसा कर सकते हैं कि rate को जल्दी से ऐसे cover कर दे सीधा और फिर B की तरफ road पर travel करें बट इससे हमारा total distance बढ़ जाएगा तो कौन सा route लें कि ये दोनों चीज़े minimize हो जाएं हम तेजी से travel भी कर पाएं और हमारा जो total distance है वो कम भी हो जाएं और surprising बात यह है कि nature को ये quickest path अपने आप पता होता है जैसे light को अगर एक point से दूसरे point पे जाना हो तो वो उसी path से जाती है जहां उसको सबसे कम समय लगे and this is called snell slow light जब एक medium से दूसरे medium में जाती है तो एक particular angle पे bend हो जाती है और वो जो bending का angle है that depends on this formula तो घोडे पर जब हम उतने angle पे जाएंगे जिसमें sin theta 1 divided by sin theta 2 is equal to speed in sand divided by speed in road तो हम सबसे fastest जो पाथ है वो travel करेंगे और सबसे जल्दी अपने स्थान पर पहुच जाएंगे इस cycloid path को brackets to crown curve भी बोलते हैं brackets मतलब shortest और crown मतलब time ये path fastest तो है ही लेकिन एक और मज़ेदार बात ये है कि इन दोनूं कंचों को अगर मैं एक कंचे को यहां रखूँ और एक को यहां रखूँ तो ये दोनूं कंचे और एक time पर छोड़ू तो दोनूं कंचे एक समय में नीचे आते हैं इसलिए cycloid path को toto crown curve भी बोलते हैं toto मतलब same, crown मतलब time यानि दोनूं कंचों को कहीं से भी आप पकड़ के छोड़ो तो दोनूं सेम समय में नीचे आते हैं हमने CCL में ये कार भी बनाई है जिसका नाम है cycloid wave कार ये चलती सीधी है लेकिन बनाती cycloid wave है तो जब इस कार का पहिया घूमता है तो ये उपर लगे gears भी घूमते है जिससे ये pen stand गोल-गोल घूमता है और curves बनाता है तो cycloid जो हमने देखा ये एक तरह का trochoid curve ही है circle का roll करते समय है अगर वो point जो हम trace कर रहे हैं circle की boundary पे है तो हमें cycloid मिलता है अगर boundary के अंदर है तो हमें cutate trochoid मिलता है और अगर boundary के बाहर है तो हमें prolate trochoid मिलता है और यही चीज हम cycle में भी देख सकते हैं अगर cycle के paddle पे marker लगा के उसको trace करें तो हमें इन तीनों में से कोई एक path मिलता है अगर यही तो हमें चीज है